नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। अफगानिस्तान और नीदरलैंड के बीच वर्ल्ड कप का जो नेक्स्ट मैच खेला जाएगा उसके बारे में हम वीडियो के अंदर बात करेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की क्या चॉइस बन रही है, एक बार फिर से लखनऊ की पिच पे मैच है, कैसी पिच रहेगी, क्या पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट है, स्पिनर्स ज़्यादा विकेट्स लेंगे, बैटिंग सेक्शन से हमें किन प्लेयर्स को टीम के अंदर रखना है, सब कुछ हम वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहते हैं तो ये मैच भाई ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही अच्छा है, ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छा मैच है। तो ग्रैंड लीग की टीम्स भी मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ स्मॉल लीग में क्या कॉम्बिनेशन हमारा बन रहा है उसके बारे में भी बात करेंगे। लास्ट तक बने रहना। लास्ट में अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना क्योंकि डब्ल्यू बी बी भी मैं कवर कर रहा हूँ और वर्ल्ड कप के मैचेस और साथ ही साथ जो भी डिफरेंट मैचेस होते हैं जिनमें विनिंग के चांसेस अच्छे होते हैं उनको कवर करने की मेरी कोशिश कोशिश होती है, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी टेलीग्राम पे अगर नहीं आया तो टेलीग्राम पे भी आ जाना, फाइनल जो टीम होगी, फाइनल जो अपडेट होगा टॉस के अकॉर्डिंग वो आपको यहीं पे मिलेगा। डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए सीधा मैच पे फोकस करते हैं और शुरुआत करेंगे वेन्यू के साथ। एकाना क्रिकेट स्टेडियम में मैच है जो कि लखनऊ में और ऑलरेडी काफ़ी सारे मैचेस यहाँ खेले जा चुके हैं। अगर आपको याद होगा तो लास्ट जो इंडिया का मैच था इंग्लैंड से, वो भी इसी पिच पे खेला गया था। ओवरऑल एक न्यूट्रल सरफेस है, बैट्समैन के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है लेकिन बॉलर्स के लिए बहुत कुछ है। बॉलर्स में किन्हें ट्राई करना है भाई, सीमर्स ने भी अच्छे खासे विकेट्स निकाले हैं और स्पिनर्स ने भी बढ़िया विकेट्स निकाले हैं। यहाँ पे हम दोस्तों एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात करें 245 है और मेरे अकॉर्डिंग लगभग इतना ही जा सकता है। जो भी टीम फर्स्ट बैट करके अगर अच्छा स्कोर कर रही है तो इतना बना पाएगी, अदरवाइज 200 से 220 के बीच स्कोर रहेगा। दोनों ही टीम की ताकत अगर हम बात करें तो बॉलिंग थोड़ी सी दोनों टीम की ज़्यादा बेहतर है। इंडिया इंग्लैंड का लास्ट मैच था जो मैंने अभी आपको बताया, इंडिया सिर्फ 229 स्कोर कर पाया और इंग्लैंड उसे भी चेज नहीं कर पाया। तेरह विकेट पेसर्स, पांच विकेट स्पिनर। उसके पहले नीदरलैंड ऑलरेडी एक मैच अपना खेल चुकी है, 262 उन्होंने बनाए थे श्रीलंका के सामने और श्रीलंका ने आसानी से chase, छह विकेट पेसर, पांच विकेट स्पिनर। उसके पहले श्रीलंका ने 209 बनाए और ऑस्ट्रेलिया ने उसे चेस कर लिया है, तो सात विकेट पेसर्स और छह विकेट स्पिनर। ओवरऑल तीनों मैचेस आप देखोगे तो 250 240 के आसपास एवरेज स्कोर निकल रहा है। बाकी पेसर्स से ज़्यादा उम्मीद कर सकते हो। दोनों ही टीम यार, मैं किसी भी टीम को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और कमज़ोर नहीं आंक रहा हूँ। दोनों ही टीम ने अपने मैचेस विन किए। अफगानिस्तान की बात करें तीन मैचेस विन किए और नीदरलैंड ने भी दो मैचेस जीते हुए हैं। यहाँ पे दोस्तों हम हेड टू हेड की बात करें, सात मैचेस में से अफगानिस्तान थोड़े से ज़्यादा मैचेस जीता है, नीदरलैंड ने केवल दो मैचेस जीते। Last head to head last year का है, अफगानिस्तान ने ईजिली नीदरलैंड को हराया हुआ था। चलिए अब हम दोस्तों शुरुआत करेंगे पॉसिबल इलेवन के साथ। यही रहेगी भैया, कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे हैं और आप देख भी रहे हैं नीदरलैंड के पास बहुत ज़्यादा चॉइसेस नहीं है। जिन प्लेयर्स पे जिन्होंने बढ़िया किया उन्हीं के साथ वो ज़्यादातर मैचेस में जाते हैं। एक आध अगर कोई चेंज होता है तो आपको पता है टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड हो जाएगा। चलिए शुरुआत करेंगे मैक्स ओडाउड के साथ। बत्तीस का एवरेज है, एवरेज तो अच्छा है और कुछ टाइम पहले इनका एवरेज मुझे याद है 35 के ऊपर या 40, अराउंड 40 था, लेकिन पिछले कुछ मैचेस आप देख लो, पिछले यहाँ पे कितने मैचेस लिखे हुए हैं, चार और चार आठ नौ मैचेस, नौ मैचेस में बीस से ज़्यादा स्कोर नहीं किया है, मतलब फॉर्म बहुत ही ख़राब चल रहा है, तो आज भी ज़्यादा उम्मीदें नहीं है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, ग्रैंड लीग में हो सकता है थोड़ा बहुत कुछ अच्छा करके दे दे। विक्रमजीत सिंह की बात करें, 29 का एवरेज है, सात विकेट्स निकाले रिसेंटली। यार बॉलिंग उतनी ज़्यादा मिलती नहीं है, एक आध दो ओवर मिलते हैं। बैटिंग से इन्होंने भी कुछ कमाल नहीं किया है, मौका इनको भी अच्छा खासा मिलता है लेकिन बिल्कुल भी इंप्रेस नहीं किया है। सामने आपके पास एक बार फिर से फजलुल फारूकी देखने को मिलेंगे, मुजीबुर रहमान, तो उम्मीद है थोड़ी सी कम है। ग्रैंड लीग में रखना है तो रख लो। बरेसी की बात करें, तीस का एवरेज है, ये प्लेयर काफ़ी बेहतर है। रिसेंट फॉर्म भी आप देख लो, एक जीरो किया है, बाकी दो मैचेस में बढ़िया स्कोर किया है। लास्ट अपना पहला मैच खेल रहे थे, उस मैच में भी इन्होंने अच्छा कर दिया है। स्मॉल लीग में अगर सेवन फोर वाले कॉम्बिनेशन में आप जा रहे हो, जैसे कि हम कुबेरा में खेलते हैं, तो वहाँ पे फिर एक बैटिंग सेक्शन से इन्हें आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, बढ़िया बैट्समैन है और एवरेज भी आप देख रहे हो। अकरमैन की बात करें, तेरह मैचेस नौ विकेट्स निकाले, तीस का एवरेज है। बॉलिंग भी बढ़िया चल रही है, बैटिंग से भी आपको डिसेंट स्कोर करके दे देते हैं। पिछले दो तीन मैचेस में बैटिंग उतनी बेहतर नहीं की है और एक मैच में बॉलिंग से भी विकेट्स नहीं मिला है। ओवरऑल बढ़िया ऑलराउंडर है, टीम के अंदर रखो। कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़े और बेहतर प्लेयर के साथ अगर आप जाए तो बढ़िया है, आ, बाकी टीम के अंदर रखना है। स्कॉट एडवर्ड्स की बात करें, 41 का एवरेज है, लगातार रन बनाता है भैया बंदा, टीम का कैप्टन भी है। और आप पिछले मैचेस भी देख लो, साउथ अफ्रीका वाला मैच आपको याद होगा, 78 टीम को जिताया, लास्ट मैच में 68 बनाया, 12 रन 16 रन, तो लगातार रन ये भी कर रहा है। फर्स्ट बैट अगर इनकी टीम की आ रही तो डेफिनेटली आप रख लेना, वहाँ पे ऊपर के विकेट्स अगर गिरते हैं संभल के बड़ी पारी खेल के दे सकते हैं। पीछे बैटिंग आ रही है तो फिर कितना क्या मौका मिलेगा कहना मुश्किल रहेगा, उस कंडीशन में ड्रॉप कर सकते हैं। लीडर की बात करें, 36 मैचेस में 33 विकेट, बैटिंग से लगातार फेल है, लगातार भैया बैटिंग से फेल चल रहे हैं। बॉलिंग से दो मैचेस खराब है, बाकी मैचेस में विकेट्स निकाले हुए हैं। तो आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस बन रहा है। मुझे बैटिंग से थोड़ी ज़्यादा उम्मीद है यार, जैसा इन्होंने परफॉर्म किया है पिछले कुछ मैचेस में, इससे तो कहीं ज़्यादा बेहतर बैट्समैन है। 25 का एवरेज है और बॉलिंग भी डेथ में मिल जाती है, अगर शुरुआत में विकेट्स नहीं मिले तो डेथ में भी कुछ ओवर्स डाल सकते हैं। तो कैप्टन की सबसे बढ़िया चॉइस बन रहा है। अगर फर्स्ट बैट आती है तो इनको आप कैप्टन रख सकते हो। नेक्स्ट बात करें एंजल ब्रेस्ट के बारे में, 32 का एवरेज है, ये प्लेयर भी बहुत अच्छा है, बहुत बेहतर है और ये ऑलराउंडर है, लेकिन इनको बॉलिंग मिल नहीं रही है पिछले कुछ टाइम्स। मैंने इनके नंबर्स देखे हुए हैं, बॉलिंग भी बहुत बढ़िया ये करते हैं। बाकी देख सकते हो लगातार एवरेज स्कोर आपको करके दिया है पिछले कुछ मैचेस में, एक आध दो मैचेस फेल भी हुए, बाकी डिसेंट बैटिंग करके आपको दे सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में दे के रखें, अगर प्रॉब्लम हो रही है सेवन फोर कॉम्बिनेशन में तो ही सोचना, अदरवाइज थोड़े से अफगानिस्तान के बैट्समैन के बारे में आप सोच सकते हैं जिन्होंने बढ़िया करके दिया है। वैनमीक की बात करें, तीस मैचेस 43 विकेट्स, नंबर्स ही आपको दिख रहा है। प्लस पॉइंट क्या, बैटिंग भी बहुत तगड़ी करते हैं भाई, बैटिंग भी बहुत अच्छी करते हैं। और नीदरलैंड के विकेट्स आज फिर से गिरेंगे तो बैटिंग फिर से आएगी, फिर से कुछ अच्छा करके दे सकते हैं। डेफिनेटली टीम में रखना, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की एक बढ़िया चॉइस है।
स्मॉल लीग में रखना है तो रख तो सकते हो, लेकिन दो चॉइसेस हमारे पास ऑलरेडी और बेहतर है, तो वैन वीक स्मॉल लीग में तो मैं नहीं कर रहा हूँ, आपको करना है कर सकते हो। आर्यन दत्त की बात करें, 31 मैचेस 28 विकेट, बढ़िया जा रहा है भाई, वर्ल्ड कप अच्छा जा रहा है। बैटिंग से जब भी मौका मिलता है थोड़ा बहुत कुछ कर जाते हैं, बाकी बॉलिंग मैन है और शुरुआत में भी ओवर्स मिलते हैं, कई बार डेथ में भी मिल जाते हैं, तो इनके पास काफ़ी ज़्यादा प्लस पॉइंट है। फर्स्ट बॉलिंग आ रही है बिल्कुल रखना। शारिज अहमद की बात करें, रिसेंट नंबर्स उतने बेहतर नहीं है, बाकी ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं है। मिकरन की बात करें, 19 मैचेस 25 विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देख लो, सिर्फ एक मैच विकेटलेस है, इसके अलावा हर मैच में विकेट्स निकाले हुए हैं। फर्स्ट बॉल में भी आप जा सकते हो, सेकंड बॉलिंग में भी जा सकते हैं, जिस बॉलर का फॉर्म बहुत बेहतर चल रहा है उसको आप मिस नहीं कर सकते। नंबर्स भी आप देख लो, मिकरन के साथ दोनों कंडीशन में आप जा सकते हैं। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं अफगानिस्तान की पॉसिबल 11। यहाँ से भी कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलना है, अपने लास्ट मैच बढ़िया तरीके से विन किया श्रीलंका से, तो चेंजेस आपको करने नहीं चाहिए। बाकी अगर कोई हो रहा है तो आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा। रहमानुल्लाह गुरबाज से शुरुआत करें, 38 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है, कुछ मैचेस में डाउन जाता है, कुछ मैचेस में बढ़िया करते हैं, ज़्यादातर लगातार परफॉर्म नहीं करते हैं। लास्ट मैच में फेल हो गए, आज के मैच में अगर फर्स्ट बैटिंग आ रही है ना तो अच्छा कर सकते हैं, तो फर्स्ट बैट में बिल्कुल टीम में रखना, किसी भी कंडीशन में ड्रॉप मत करना। चेजिंग अगर आ रही है तो चेजिंग में यार थोड़ा सा प्रेशर में आ जाते हैं और अपना विकेट दे देते हैं। लास्ट मैच भी आपने देखा श्रीलंका से अपना विकेट जल्दी खो के चले गए, मधुशंकर इनको आउट किया था, और ऐसा नहीं है नीदरलैंड के पास बॉलिंग नहीं है, उनके पास भी बढ़िया बॉलिंग है, तो चेजिंग में थोड़ा सोचा जा सकता है। फर्स्ट बैट में डेफिनेटली टीम में रहेंगे, फिर भी जाना है तो दोनों के साथ भी आप जा सकते हो। जादरान की बात करें, 48 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देख लो भाई, फॉर्म में आ चुके हैं और लगातार रन ये करते हैं। पिछले कुछ मैचेस देख लो यार, ऐसा नहीं हुआ है कि 10 के अंदर ही आउट हो गए, कुछ ना कुछ स्कोर जरूर करके दे रहे हैं, तो बैटिंग सेक्शन इनको आप जरूर अपनी टीम में रखना। रहमत शाह की बात करें, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, 36 का एवरेज, रिसेंटली अच्छा करते हुए नजर आ रहे हैं, लगातार 3 बड़े स्कोर इन्होंने कर दिए। आज के मैच में बैटिंग सेक्शन से भरोसेमंद थोड़ा सा रहमत शाह लग रहा है क्योंकि रिसेंटली बहुत अच्छा किया है। बाकी बैट्समैन उतना ज़्यादा बैटिंग सेक्शन पे हम डिपेंड नहीं कर सकते, बॉलर्स और ऑलराउंडर्स आज के मैच में बढ़िया है, तो रहमत शाह को अगर आपको रखना है तो रखे जा सकते हैं बैटिंग सेक्शन से। रहमत शाह और ज़ादरान एक बढ़िया चॉइस है। शाहिदी की बात करें, 33 का एवरेज, रिसेंटली दो मैचेस में तो बहुत अच्छा किया है, बाकी ओवरऑल आप देखोगे कंसिस्टेंट नहीं है, कंसिस्टेंट नहीं है कि लगातार आपको रन्स करके दें। दो मैचेस में अच्छा किया, आज हो सकता है थोड़ा सा जल्दी आउट हो जाए। फर्स्ट बैट आ रही है तो फिर शाहिदी को आप सोच सकते हो। उमर जाई की बात करें, 19 मैचेस 11 विकेट 30 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देख लो, बैटिंग बॉलिंग कुछ ना कुछ आपको डेफिनेटली बढ़िया करके देते हैं। थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट क्या है, आपको 2 से 3 ओवर्स ही मिलते हैं, 3 या ज़्यादा से ज़्यादा 4 ओवर्स मिलते हैं। अगर ज़्यादा ओवर्स आपको मिले तो आप और ज़्यादा विकेट्स निकाल सकते हैं। बैटिंग तो आप, आपकी अच्छी है, तो मेरे अकॉर्डिंग अगर फर्स्ट बैट आ रही है तो बैटिंग से और अच्छा कर सकते हैं। बॉलिंग से मैं यार ओवर्स कम मिलते हैं, बॉलर तो अच्छे हैं, ओवर्स कम मिलते हैं तो चांसेस भी कम होते हैं कि ज़्यादा विकेट्स लें।
इसलिए अगर फर्स्ट बैट आ रही है तो कैप्टन वाइस कैप्टन करना, पीछे बैटिंग आ रही है तो आज के मैच में मुश्किल है कि उतना मौका मिले। लास्ट मैच में श्रीलंका थी तो मौका अच्छा खासा मिला था, आज हो सकता है थोड़ा कम मौका मिले। इकराम अली खिल की बात करें, अट्ठाईस का एवरेज बढ़िया किया है, लेकिन ट्राई स्मॉल लीग में नहीं कर रहे हैं। मोहम्मद नबी की बात करें, एक सौ तिरपन मैचेस, एक सौ सत्तावन विकेट और छब्बीस का एवरेज है। रिसेंटली बहुत ख़राब भाई टूर्नामेंट जा रहा है, बड़े प्लेयर हैं, उम्मीद थोड़ी ज़्यादा हम करते हैं, लेकिन आ, थोड़ा सा टीम की भी गलती है कि आप इतना पीछे बैटिंग उनको दे रहे हो कि बैटिंग का ज़्यादा मौका ही नहीं मिलता है, और बैटिंग का मौका नहीं मिलेगा तो भाई बैटिंग से बंदा क्या ही कर पाएगा। उसके अलावा बॉलिंग बॉलिंग भी ख़राब चल रही है, तो फिलहाल मैं नहीं रख रहा हूँ। डिफरेंट अगर आपको करना है नबी को बिल्कुल रखो, और जहाँ आप टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में जा रहे हैं वहाँ अगर आपको प्रॉब्लम नहीं हो रही तो नबी को रख सकते हो। राशिद खान की बात करें, सौ मैचेस, एक सौ वन सेवेंटी नाइन विकेट है, रिसेंट फॉर्म बढ़िया चल रहा है। जनरली आपको कुछ ना कुछ पॉइंट्स निकाल के देते हैं, थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, टीम में बिल्कुल रखो। फर्स्ट बॉल आ रही है, कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है। नीदरलैंड स्पिनर्स पे फंसती है और पिच पे स्पिनर्स को सपोर्ट भी है, तो राशिद खान एक क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। Mujeeb ur Rahman 72 matches 99 wicket, recent form ठीक चल रहा है, कुछ मैचेस में धोखा मिला है, कुछ मैच में अच्छा कर देते हैं। आज के मैच में क्या अच्छा कर सकते हैं, कर सकते हैं क्योंकि स्पिनर्स को सपोर्ट भी है और सामने वाली टीम थोड़ा स्ट्रगल भी स्पिनर्स पे करती है। तो मुजीब उर रहमान फर्स्ट बॉल आ रही है तो रख लेना, क्योंकि वहाँ पे फिर चांसेस है कि नीदरलैंड अपनी टीम ऑल आउट हो जाए। नवीन उल हक की बात करें, बढ़िया यार, नंबर्स तो अच्छे हैं, पिछले कुछ पिछले मैच में विकेट नहीं मिले और थोड़ा सा प्लस पॉइंट क्या है, डेथ ओवर्स मिल जाते हैं। तो आज के मैच में यार स्मॉल लीग में मैं फ़िलहाल नहीं जा पा रहा हूँ, मैं थोड़ा सा स्पिनर्स पे ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ अफगानिस्तान के। पेसर्स आपको रखना है, सामने वाली टीम से रख सकते हो। फारूकी का फॉर्म अच्छा चल रहा है, लास्ट मैच में वापसी की चार विकेट निकाल दिए, इनको डेफिनेटली रखो। और लास्ट मैच में थोड़ा सा पॉजिटिव देखने को मिला है कि इनको डेथ ओवर्स मिल गए हैं, फिर से डेथ ओवर मिलेंगे, फिर से कुछ विकेट्स ले जाएंगे। बाकी यहाँ से तो मौका मिलेगा नहीं। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करना है। लीडे उमरजाई दोनों बढ़िया चॉइस है, जिसकी फर्स्ट बैट आ रही है उसको कैप्टन करो, क्योंकि बैटिंग से थोड़ा सा ज़्यादा उम्मीद हम कर सकते हैं, ठीक है। बाकी वाइस कैप्टन जिसकी सेकंड बॉलिंग आ रही है उसको रख लो। लोगन वैन वीक, एकरमैन और राशिद खान, तीन चॉइसेस ये बन रही हैं, जिसमें से वैन वीक के साथ तो काफ़ी सारे लोग स्मॉल लीग में भी जाने वाले हैं, क्योंकि बंदा बहुत कमाल का है, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा कर रहा है। लीडे बैटिंग से इंप्रेस नहीं कर रहे हैं, बॉलिंग से तो ठीक किया है, इस बंदे ने बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा किया है, दोनों से अच्छा किया है। तो अगर आपको लीडे को नहीं रखना है तो इनको वाइस कैप्टन करके उमरजाई को कैप्टन कर सकते हो, ये कॉम्बिनेशन भी बढ़िया रहेगा स्मॉल लीग में। अब हम दोस्तों फिक्स प्लेयर्स की बात करें, गुरबाज, एडवर्ड्स, इनके साथ आप मैक्सिमम टीम में जाएं, जिसमें से एडवर्ड्स थोड़े से ज़्यादा भरोसेमंद हैं, गुरबाज कई बार धोखा भी दे देते हैं। बाकी बैटिंग सेक्शन से ज़ादरान, अगरमैन, उमरजाई, लोगन वैन वीक और लीडे, और यहाँ से राशिद खान। ये जो आपको दिख रहे हैं कितने प्लेयर हो गए, आठ प्लेयर हो गए, इनके साथ आप मैक्सिमम टीम में जाएँ, ज़्यादातर ये प्लेयर्स परफॉर्म करते हुए आपको नजर आएंगे। ट्रम्प कार्ड कौन हो सकता है आज के मैच में? एंजल ब्रस्ट, अगर शुरुआत के विकेट्स जल्दी गिरते हैं, ये बंदा काफ़ी बढ़िया करके देता है। मुजीबुर रहमान, मेकेरन फारूकी और मोहम्मद नबी, ठीक है। स्मॉल लीग में अगर आपको डिफरेंट करना है, थोड़ा बहुत भी डिफरेंट करना चाह रहे हो, मोहम्मद नबी, मुजीबुर रहमान और फजल फारूकी, ये तीन डिफरेंट चॉइसेस हो रही हैं आज के मैच में स्मॉल लीग में।
लोग इनको थोड़ा सा कम ट्राई कर रहे हैं। फारूकी को तो फिर भी कुछ लोग लगभग पचास से साठ परसेंट लोग फिर भी ले रहे हैं। नबी को तो कोई नहीं ले रहा भाई, नबी को तो दूर दूर तक कोई नहीं ले रहा है। अगर आप ओपोनेंट से थोड़ा बहुत कुछ डिफरेंट करना चाहते हैं, रिस्क का रिवॉर्ड पाना चाहते हैं, रिस्क जरूर है नबी के साथ क्योंकि लगातार फेल हो रहा है, लेकिन आज के मैच में प्लस पॉइंट क्या है, आप छः से सात ओवर्स तो डेफिनेटली डालेंगे और सामने वाली टीम एक्सप्रेस में फंसती भी है और उसकी बॉलिंग भी अच्छी है, तो आपकी बैटिंग भी आ सकती है, इसलिए चांसेस आज बन रहे हैं। रिस्क लेना तो आप बिल्कुल ले सकते हो। अफगानिस्तान अगर बैटिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है, ये ग्रैंड लीग की टीम है, स्मॉल लीग की टीम, और हर प्लेयर के बारे में डिस्कशन करूंगा। ये मैंने ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस बताए, कंडीशन का नाम भी लिखा है, तो ये आप स्मॉल लीग में मत लगाना। जो स्मॉल लीग की टीम मैं अभी आपको बताऊंगा थोड़े ही टाइम में, वो वाली आप स्मॉल लीग में जा सकते हैं। ये ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन है। अफगानिस्तान अगर बैटिंग फर्स्ट कर रही है तो गुरबाज बड़ी पारी ऊपर से खेल के दे सकते हैं और फिर ओमरजाई फिनिशिंग टच दे सकते हैं। फिर मैंने थोड़े से बॉलर्स भी रख लिए नीदरलैंड के, ठीक है, क्योंकि टक्कर का मैच है भाई। अफगानिस्तान भी अच्छी है और नीदरलैंड ने भी कुछ अच्छे मैचेस जीते हुए हैं, साउथ अफ्रीका को भी हराया हुआ है, तो नीदरलैंड के चांसेस भी कुछ ऐसे नहीं है कि भाई आराम से नीदरलैंड मैच जाने देगी। बाकी अफगानिस्तान बॉलिंग फर्स्ट कर रहा है तो फिर मैंने राशिद को कैप्टन करके लीडे को वाइस कैप्टन कर दिया है। बाकी प्लेयर्स के बारे में आप समझ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टीम की बात करें, नीदरलैंड बैटिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो लीडे के साथ अकरमैन को वाइस कैप्टन किया है। नीदरलैंड से अगर मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताऊं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो ये दो प्लेयर्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अकरमैन को भी काउंट कर सकते हो, बाकी ये जो दो प्लेयर्स हैं ना, ये बैटिंग भी प्रॉपर करते हैं और बॉलिंग भी अच्छी करते हैं, जिसमें से लीडे का लगातार फॉर्म थोड़ा सा खराब रहा है बैटिंग से। नेक्स्ट टीम की बात करें, नीदरलैंड बॉलिंग फर्स्ट डोमिनेट करता है तो लीडे के साथ वैनवीक को मैंने वाइस कैप्टन कर दिया है। मैकेनन को भी वाइस कैप्टन रख सकते हो, अगर अफगानिस्तान जल्दी ऑल आउट हो रहा है तो ये टीम उस कंडीशन में डेफिनेटली काम करेगी, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। अब हम स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन देखेंगे। उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना। अब हम देख लेते हैं दोस्तों टीम के बारे में तो हम बात करेंगे, उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। ये वाला टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना है, फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में भी लेंगे, कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट आपको पिन मिलेगा, उस पर टैप करके भी आप सीधा टेलीग्राम पे आ सकते हैं। और टेलीग्राम पे आप देख सकते हो डब्ल्यू बी बी एल भी मैं कवर कर रहा हूँ। लास्ट मैच तो मैंने खेला नहीं क्योंकि सेम टाइम पे इंडिया वाला मैच था, तो थोड़ा फोकस इस पर ज़्यादा रहा था। बाकी नेक्स्ट हम डब्ल्यू बी बी एल भी कवर करेंगे तो टेलीग्राम पे आपको टीम भी मिल जाएगी, बाकी जो भी कॉम्बिनेशन होंगे वो भी मैं आपको दे दूंगा। स्मॉल लीग किस ऐप के अंदर खेलना चाहिए? स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट कुबेरा के अंदर होता है। अगर आप भी खेलना चाहते हैं कुबेरा में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। Hundred rupees sign up bonus मिलेगा। और यहाँ पे प्रॉफिट में मैं क्यों, रीज़न आपको मैं कई बार बता चुका हूँ, तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी है, ओपोनेंट जहाँ फंसेगा वहीं पे हम विन करेंगे। और आज के मैच में बैटिंग सेक्शन में डेफिनेटली लोग फंसने वाले हैं। फिलहाल आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। फाइनल टीम नहीं है, फाइनल तो मैं आपको टेलीग्राम पे टॉस के अकॉर्डिंग कैप्टन वाइस कैप्टन या प्लेयर्स वाइज मैं आपको चेक करके दूंगा। बाकी फिलहाल ये टीम बना के रखिए, स्क्रीनशॉट लेना स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए अब सीधा हम टीम के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। और यहाँ पे दोस्तों शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। मैं दोनों के साथ जा रहा हूँ फिलहाल, गुरबाज और एडवर्ड्स।
एडवर्ड्स भरोसेमंद प्लेयर है, एडवर्ड्स को आप रखना दोनों कंडीशन में, क्योंकि नीदरलैंड के विकेट्स तो डेफिनेटली गिरेंगे और गुरबाज के पास भी बैटिंग से तो दोनों कंडीशन में मौका है, क्योंकि ओपन ही आ रहे हैं। गुरबाज थोड़ा सा रिस्क रहते हैं चेसिंग के अंदर, बाकी फिलहाल मैं दोनों के साथ जाऊंगा, दोनों का फॉर्म बढ़िया चल रहा है, आप पॉइंट्स भी देख सकते हैं और दोनों विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं। लास्ट मैच अगर आपने देखा हो अली खिल विकेट कीपिंग नहीं की है क्योंकि इंजर्ड हो गए थे, बैटिंग करने शायद बैटिंग का मौका ही नहीं मिला है, तो अली खिल अगर नहीं खेल रहे हैं तो फिर गुरबाज विकेट कीपिंग भी करेंगे, प्लस पॉइंट रहेगा। बैटिंग सेक्शन से बात करें, ज़ादरान टीम में, रहमत शाह टीम में और क्या चॉइसेस बन रही हैं। और यहाँ से मैं अगर आपको बताऊँ शाहिदी, चांसेस थोड़े से शाहिदी के आज कम है, लगातार दो मैचेस में बढ़िया किया है, कंसिस्टेंट उतने ज़्यादा रहते नहीं है। एंजल ब्रश डिफरेंट करना है, ग्रैंड लीग में जरूर रखना। बरेसी को आप रख सकते हो स्मॉल लीग के अंदर, बढ़िया प्लेयर है, तीस का एवरेज है, लगातार रन बनाने की इनको आदत है। इसके अलावा स्मॉल लीग में विक्रमजीत सिंह भी नहीं है अच्छी चॉइस, मैक्स ओडाउड भी नहीं है क्योंकि इनका फॉर्म चल रहा है बहुत ज़्यादा खराब। तो फिलहाल तो मैं दो ही बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, सेवन फोर वाला कॉम्बिनेशन है, तो वहाँ पे आप बरेसी को रख लेना या तो फिर आप एंजल ब्रश को रख सकते हो अगर नीदरलैंड की फर्स्ट बैट आ रही है। अगर अफगानिस्तान की आ रही तो फिर शाहिदी के साथ भी आप जा सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, लीडे, वैनवीक, अकरमैन और उमरज़ाई, चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। नबी यार छोड़ने का मन तो मेरा नहीं कर रहा है, नबी के साथ मैं ज़्यादातर जाता हूँ, ज़्यादातर क्योंकि बंदा बहुत कमाल का है, लेकिन फॉर्म बिल्कुल भी ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, इसलिए फ़िलहाल मैंने नहीं लिया। अगर आप मैनेज कर पा रहे हो तो किसी बैट्समैन जैसे रहमत शाह को ड्रॉप करके इनको रख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, राशिद खान, मिकेरन और फारूकी के साथ मैं जा रहा हूँ। बहुत सारी चॉइसेस हैं, ऑप्शन मैं आपको दे देता हूँ। फर्स्ट बॉलिंग अगर अफगानिस्तान की आ रही तो मुजीब और इनमें से आप किसी एक को रख सकते हो, फारूकी या मुजीब में से किसी एक को रख लेना। अगर सामने वाली टीम की आ गई है फर्स्ट बॉल नीदरलैंड की, तो फिर आर्यन दत्ता को भी इग्नोर मत करना भाई, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है। प्लस पॉइंट क्या है, थोड़ी बहुत बैटिंग करना भी जानते हैं, ठीक है। तो इस तरीके की दोस्तों कुछ हमारी टीम हो रही है। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने किया लीडे को, वाइस कैप्टन मैं कर रहा हूँ उमरज़ाई। फिक्स नहीं है, फिक्स क्यों नहीं है क्योंकि कंडीशन के अकॉर्डिंग हम जा सकते हैं। जिसकी फर्स्ट बैट आ रही है उसको बैटिंग से थोड़ा ज़्यादा मौका रहेगा। बॉलिंग तो बॉलिंग से अगर मौके की बात करें तो लीडे के पास ज़्यादा मौका, लीडे को ज़्यादा ओवर्स मिलते हैं, उमरज़ाई को थोड़ा कम, इसलिए लीडे ज़्यादा बेहतर चॉइस है। सिर्फ बैटिंग से फॉर्म नहीं चल रहा है, थोड़ा हो सकता है आज के मैच में बैटिंग से भी फॉर्म में वापसी कर लें, तो लीडे कैप्टन की ज़्यादा बेहतर चॉइस है। उमरज़ाई को वाइस कैप्टन कर लो या वैन वीक को भी आप रख सकते हैं। उमरज़ाई को रखो, ज़्यादा बेहतर है। वैन वीक लगातार चल भी गए तो आज हो सकता है थोड़ा डाउन परफॉर्मेंस आए। तो कुछ इस तरीके की दोस्तों हमारी टीम हो रही है। बाकी जो कुबेरा की टीम रहेगी, जो सेवन फोर कॉम्बिनेशन की टीम रहेगी, वो भी मैंने आपको बता दी है। टेलीग्राम पे अपडेट के साथ आपको टीम मिल जाएगी, टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लेना। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आया तो हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.